पहली बार सिमांचल में आयोजित होगा क्लिनिकल कार्डियो एंड डाइबिटिक सोसाइटी आफ इंडिया का राष्ट्य कॉन्फरेंस बिहार वा जहारखन चैप्टर द्वारा तीसरा राष्ट्य अधिवेशन होने जा रहा है आयोजित पूर्णय को मिली है इस अधिवेशन को आयोजित करनी की जिम्मेदारी इनके अलावा संस्था के पूर्णया वा कटिहार से आये है सदस्य ने भी रखी अपनी बाते देशभर से 300 से अधीक अनुभवी डॉक्तर होंगे बतोर वक्ता शामिल कि यह क्लिनिकल कार्डियो डायमेटिक सोसाइटी क्या है जैसा नाम है कि इसमें पूरे हिंदुस्तान के कार्डियक मतलब हार्ट के डॉक्टर बिशेशकर के जिसको क्लिनिकल कार्डियो डायमेटिक सोसाइटी ऑफ इंडिया करते हैं इसे सी सी डी एस आई दिन तो यह जो कंफरेंस है यह बिहार जार्खंड चेक्टर का है और यह बड़े सोबागी की बात है कि आपके ही पुर्णिया के डॉक्टर इसके अधियाक्ष बियार जार्खंड के अधियाक्ष यह बियार जार्खंड के अधियाक्ष यह सचिव हैं इसमें हमारे पैट्रोन है जो अभी मौजूद है वो डॉक्टर एस्टी सिंग सिनियर साथ है इस कंफरेंस की सपनता के लिए हर गुरूप हर आइटम हर डिपार्टमेंट के चेर्मेन है इसमें अर्थ की भूमिका भूद है और मुझे हर्ष हो रहा है यह कहने में कि हर्ष ऑस्पिटल के ही डॉक्टर डॉक्टर एस्प्री सिंग सायर इस फाइनांस कमिटी के चेर्मेन है जिनोंने बखुभी पिछले कई महिनों से इस कंफरेंस की तयारी चल नहीं है उसके सफलता के लिए इन्होंने अच्छी खासी धंदासी जुटाने का प्रियास कर रहे है इसमें पूरे आयोजन को हर डिपार्टमेंट को लुकाप्टर करने के लिए जैसे जो डॉक्टर आएंगे एजेई स्पीकर जिसको मुझ सेकंटी करते हैं वो सिर्फ दिहार और जार्टन से ही नहीं आएंगे वो हिंदुस्तान के हर कोने से आ रहे हैं इसमें हमारा दूसरा डिपार्टमेंट है जो कि हमारे आने वाले सभी अत्रीतियों का स्वारत करेंगे वो है ट्रांस कोट का है उसके चेर्मेन है हमारे डॉक्टर एक पाठक साथ नाम क्लिनिकल कार्डियो डायवेटिक सोसाइटी है क्लिनिकल कहने का दाथपर ही है जो हम अपने अनुहम से अपनी आँखों से देखके अपने हाथ से चुप करके या अपने आला से आइगोशिस करते हैं उसे हम क्लिनिकल साइन्स करते हैं क्लिनिकल की बेना जहां के भी कुछ दभाई लेते हैं जहां को बेवारे का फुरद हैं यह अनुहम से यह दे-जब को की अपने बिवान में इस सकिल के-अ लिगों की अदेश से एन इस क्लिनिकल स्किल को पढ़ाना और जो हमारे दिख्या या जो अनुभव की डॉक्टर है वो अपने अनुभवों को शेयर करेंगे और उस अनुभव के आधार पर हम अपने ग्यान में क्यों प्रिदिक करेंगे हम अपने स्किल में अपनी कुशनता में जो नहीं चीज़ें जोड़ पाएंगे और जोड़ने के बाद ही हम अपने रोगयों का बेहतर इलाज करपाएंगे और इस तरट टार्शित ये समाज के इक इसवाब से जोड़ी की संस्तर है जो अब ग्यान हम अर्जित करेंगे और उसे हम रोगयोंपर इपलेमेट करेंगे ताकि उनका जो लाइफ है उनके लाइफ क्वालिटी ओफ लाइफ बेहतर हुज़ने तो ये इसका कोख्यूम्टेशन है और इसके लिए सेमिनार, कॉन्फियंस किये जाते हैं जिसमें की बहुत सही बाते जो हम अपने अलोफ़ों क्याणार पर अजित करते हैं इसको शेर करते हैं और शेर करके अपनी गुन्वत्ता को बढ़ाते हैं तो ये इसका कोख्यूम्टेशन है